तो भाई कल एक ही दिन मैंने एक बहुत ही बेकार चीज़ देखी और एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ देखी। बेकार चीज़ आप सब जानते ही हैं, राष्ट्र कवच ओम, और बेहतरीन चीज़ बताने वाली बात है, सही कहा, Stranger Things season four volume two. भाई एपिसोड नंबर एट डेढ़ घंटे का, एपिसोड नंबर टू दो घंटे बीस मिनट का, और मैंने रात ही एक ही बारी में दोनों खत्म कर दिए। और भाई सच में हटने का मन ही नहीं कर रहा था। भाई समझ नहीं आ रहा कि मैं तारीफ के लिए कौन सा नया वर्ड लाऊं। सुपर्ब, माइंड ब्लोइंग, बेहतरीन, लाजवाब, जबरदस्त, आउटस्टैंडिंग, एक्सीलेंट, एक्स्ट्राऑर्डिनरी। भाई ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ, ये बात सच है। जिन लोगों ने ये देख ली है वो समझ रहे होंगे। भाई मेरा मन कर रहा है कि यहाँ पे आपसे बहुत सारी बातें करूँ, लेकिन नहीं, ये है एक स्पॉइलर फ्री रिव्यू, यहाँ पर आपको एक भी स्पॉइलर नहीं मिलेगा। तो हाँ, एकदम बिंदास होके ये वीडियो एंड तक देख लेना। और भाई चिंता मत करो, मैं यहाँ पे बस तारीफ करूंगा, कहानी भी नहीं बताऊंगा। आप बस तारीफ सुनो और जाके फटाफट से ये सीरीज देखो। अगर एक बार आप ये देखने बैठ गए तो भाई फिर आप उठोगे ही नहीं, आपका उठने का मन ही नहीं करेगा। ये गारंटी मैं देता हूँ, ये गारंटी ये सीरीज देती है। भाई चैप्टर एट का जो पहला ही सीन है उसमें मैं और मेरा भाई हम दोनों चिल्ला रहे थे। वो पहला ही सीन इतना बेहतरीन है भाई पूछो मत। और भाई ये एक बहुत ही खास बात है, वॉल्यूम टू का पहला सीन और आखिरी सीन भाई दोनों ही बहुत गजब हैं, खासकर आखिरी सीन। भाई आप बोलोगे ये क्या हो गया, भाई जो इसके एंड के वो पांच मिनट हैं मेरे मुंह से बस निकल रहा था नहीं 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 नहीं, और आपके मुंह से भी यही निकलेगा। भाई इसके अंदर surprise element, excitement element, emotional element, ये सब चीजें भर भर के हैं। और भाई एंड में जो सीरीज का इमोशनल टेक है, मुझे पर्सनली वो बहुत अच्छा लगा। सीजन थ्री का जो एंड का सीन है, अपने पागल बाबा के लिए दरवाजा खुला रखना, भाई वहां सच में मैं रो पड़ा था। और भाई ऐसा ही एक सीन इसमें भी है और उस सीन में मैं तो रो गया था, बहुत ही अच्छा सीन है वो। और भाई वॉल्यूम टू का एक्शन, भाई एक्शन एक मात्रा में है, लेकिन जो भी है, जितना भी है, जैसा भी है, बढ़िया है, उसमें कमी निकालने वाला कुछ है ही नहीं। खासकर eleven का वो सीन जब उस हेलीकॉप्टर को वो गिरा देती है, भाई वो सीन ट्रेलर में भी है, पर यहाँ तो वो देखकर भाई मजा ही आ गया। उस सीन में कैमरा एंगल, उसको शूट करने का तरीका, वो सब कुछ बेहतरीन था। और भाई eleven और vecna की फाइट वो भी देखने में बढ़िया थी। और भाई एक्शन के साथ साथ सी जी, भाई वॉल्यूम टू का सी जी बेहतरीन है, हम उससे कहीं भी डिसअपॉइंट होते ही नहीं है, खासकर अपसाइड डाउन में, क्योंकि भाई जो भी सी जी है वो सारा अपसाइड डाउन में ही है। अपसाइड डाउन का वो भयंकर सा लुक, रात का अंधेरा, बहुत सारे डीमन, सब जगह vecna की जड़ें हैं, वो सब कुछ जैसे बनाया गया है वो बहुत बढ़िया है। और भाई एक सीन में हम देखते हैं लूकस को एक बुक पढ़ते हुए जिसका नाम था स्ट्रेंजर थिंग्स। और अगर आप नहीं जानते तो भाई ये सीरीज, ये पूरी सीरीज एक नोवेल पर बेस्ड है। तो देखा, ये था आपके लिए एक अननोन फैक्ट। अब इसी बात पे फटाफट से ये वीडियो लाइक कर दो। तो भाई ये तो थे टेक्निकल पॉइंट्स, इसके अलावा ये सीरीज इमोशनली भी बेहतरीन है। इसमें सबसे पहले मैं बात करूंगा स्टीव की। स्टीव भाई देखो, एक ही दिल है मेरा, उसे कितनी बार जीतोगे। भाई पूरी सीरीज में स्टीव की आंखों में नैन्सी के लिए प्यार साफ साफ दिखता है। और भाई पिछले चार पांच साल में जो कुछ भी हुआ है, स्टीव ने नैन्सी के लिए जो कुछ भी फील करा है, एक सीन में स्टीव नैन्सी को सब कुछ बोल देता है और वो मेरे लिए वॉल्यूम टू का सेकंड बेस्ट सीन है। उस सीन को जैसे लिखा गया है, जैसे बनाया गया है, उसमें जो एक्टिंग करी है दोनों ने, भाई वहां पे स्टीव ने एक बार फिर मेरा दिल जीत लिया। मतलब भाई सच में कितना प्यार करता है वो नैन्सी से, और नैन्सी ये बात जानती है, और वो दोनों अब कुछ भी नहीं कर सकते। भाई ये था सेकंड बेस्ट सीन। जो सीन नंबर वन पे है वो मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, वो एक स्पॉइलर है। बस ये बता रहा हूँ कि वो सीन एपिसोड नाइन के लास्ट में आएगा, तो वो देखकर आप खुद जान जाओगे। और भाई एक और खास बात, एल और माइक का रिश्ता जिस तरह से वो डेवलप हुआ है इसमें, मुझे वो बड़ा पसंद आया और मैं यही देखना चाह रहा था। और भाई इसमें एक और सीन है जहाँ पे विल और जोनाथन आपस में बात कर रहे होते हैं, वो सीन भी हार्ट टचिंग था। जोनाथन बोलता है विल से कि तुम कभी भी ट्रबल्ड हो तो मेरे पास आना, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, तुम मेरे छोटे भाई हो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और इस पूरी बात को दुनिया में कोई भी चेंज नहीं कर सकता। और फिर वो आपस में गले मिलते हैं। बहुत ही प्यारा सीन था ये। तो हाँ भाई, टेक्निकली और emotionally volume two well made है, एक्सट्रीमली वेल मेड है। और भाई इसके एंड के वो पांच मिनट, मैं वो पांच मिनट एक बार फिर देखूंगा। एंड के वो पांच मिनट बहुत बढ़िया है। अब मुझसे वेट नहीं हो रहा सीजन फाइव का। यार पता नहीं सीजन फाइव कब आएगा, और भाई क्या पता कि सीधा एक साल बाद आए। भाई इतना वेट मैं नहीं कर पाऊंगा। इस सीरीज की एंडिंग परफेक्ट थी। इसके पोस्टर पे जो बात लिखी है, every ending has a beginning, वो बात बिल्कुल सही है। और वो सही कैसे है भाई, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ। और भाई सेडी सिंक और milly bobby brown, भाई सच में इन दोनों ने दिल जीत लिया मेरा। सच बोल रहा हूँ, पूरा वॉल्यूम टू मैक्स का है, मैक्स के बिना वॉल्यूम टू कुछ भी नहीं है। eleven तो खैर eleven है ही, बट भाई मैक्स ने वॉल्यूम टू में मजा बांधा है। सेडी सिंक की एक्टिंग भाई पीक पर थी, मुझे वो इस सीरीज में बहुत पसंद आई। और भाई एज ऑलवेज जोड़ी एक ही टीम में स्टीव, रॉबिन, डस्टिन और एडी, भाई ये जोड़ी मेरी फेवरेट है। और भाई एंड में एडी ने बाजी मार ली। और भाई जहां तक बात है हॉपर की, तो भाई बड़े दिनों बाद हमने हॉपर को एक्शन में देखा और मजा आ गया। और हाँ फाइनली हॉपर ने वेट लूज कर लिया। तो भाई बस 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 अब हम खत्म करते हैं इस वीडियो को। मुझको stranger things वॉल्यूम टू बहुत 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 पसंद आया। अगर वक्त मिला तो एक बार फिर देख लूंगा। इसमें एक्शन था, इमोशन था, कॉमेडी थी, ड्रामा था, फ्रेंडशिप, रोमांस, मिस्ट्री, सस्पेंस, सब कुछ था। भाई वो सब सीन्स देखकर आप चौंक जाओगे, सोचो मत। अगर नहीं देखी है तो भाई अभी के अभी जाकर देखो। और हाँ भाई इसकी डबिंग बेहतरीन है, इसे बोलते हैं डबिंग। इतनी शानदार डबिंग है भाई पूछो मत। भाई word to word, line to line जो डब करा गया है वो बहुत बढ़िया है। तो हाँ नो डाउट आप इसको हिंदी में देख सकते हो। और अगर आपने देख ली है ये तो कैसी लगी प्लीज कमेंट्स में लिख देना। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दो और दोस्तों को व्हाट्सएप पर भेज दो। और अगर मन करे तो मुझको ना फॉलो कर लो Instagram पे और Twitter पे, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर वो बटन अब भी लाल है तो भाई दबा के ना ग्रे कर दो, और बगल में घंटी है उसे भी दबा ही दो। और बस देखते रहो आपका अपना चैनल MovieVerse.